हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
हेलो, जय हिंद आप सभी को भाई। मैं vineet tiwari faculty of CSAT आपका स्वागत करता हूं StudyIQ IAS Hindi में। आ, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हम 10 मिनट की सीसेट की सीरीज भी इस चैनल पे लेके आए हैं, जिसमें मैं कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस उठाता हूं और जो प्रीवियस ईयर में आ चुके हैं उनके सॉल्यूशंस बताता हूं और उनसे रिलेटेड जो बातें हो सकती हैं वो मैं बताता हूं। ओके, तो 10 मिनट की सीरीज में आज मैं एक 2022 का क्वेश्चन लेके आपके समक्ष आया हूं और उस क्वेश्चन का एनालिसिस करेंगे। ओके, और उनसे किस टाइप के क्वेश्चंस और बन सकते हैं उनके बारे में मैं बताऊंगा। बड़ा एक सिंपल सा नंबर सिस्टम का क्वेश्चन है। क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं तो क्वेश्चन आपके सामने ये है, बड़ा छोटा सा क्वेश्चन है, 2022 में आया था। ओके, तो आपको इसका आंसर बताना है। ओके, कह रहा है कि 2 का पावर 40, फिर 3 का पावर 21, 4 का पावर 18 और 8 का पावर 12 में सबसे छोटी संख्या कौन है। बड़ा प्यारा सा क्वेश्चन है। ओके, सबसे छोटी क्वेश्चन। वैसे ये क्वेश्चन तो बड़ा शानदार सा है, तो इस क्वेश्चन के पीछे की थोड़ी सी बात मैं बता देता हूं, फिर उसके बाद से इस क्वेश्चन पे आते हैं। ओके, तो देखो, अगर ऐसे में बताना होता ना कि बड़ा छोटा कौन सा है, और जैसे अगर मैं क्वेश्चन लिख दूं कि 2 का पावर मैं लिख देता हूं आपको कि 2 का पावर मान लो 500, ओके, फिर मैं लिख देता हूं मेरे भाई, ठीक है, ओके, 2 का पावर 500, और उसके बाद से मैं लिख देता हूं आपको कि 3 का पावर 400, ओके, और फिर मैं लिख देता हूं 4 का पावर 300, ऐसा कोई क्वेश्चन लिख देता हूं, ठीक है। मैं पूछूं कि इसमें सबसे बड़ा सबसे छोटा नंबर कौन होगा। ओके, तो देखो, सबसे बड़ा सबसे छोटा बताने के लिए आपको सिंपल 2-3 बातें समझनी पड़ेगी, ठीक है। ऐसे आप बता नहीं सकते। इसमें देखो सबका बेस भी अलग अलग है, ओके, पावर भी सबका अलग अलग है, तो इसमें मैं कमेंट कर नहीं पाऊंगा कि कौन बड़ा कौन छोटा। लेकिन एक बेसिक सा मैं एक बात बताओ आपको बताता हूं कि जैसे अगर मैं एक एग्जांपल लिखूं मेरे भाई कि 2 का पावर 7 और 3 का पावर 7, इसमें कौन बड़ा है? 2 का पावर 7, 3 का पावर 7, कौन बड़ा है? तो आप आसानी से बोलोगे कि सर इसमें बड़ा ये वाला है, ठीक है। बात समझ पा रहे हैं आप? ओके, सेम सिनेरियो में मैं ऐसा बोलता हूं कि मैं लिखता हूं एक क्वेश्चन कि मान लो 3 का पावर 15 और 3 का पावर मैं लिखता हूं 17, इसमें कौन बड़ा है? तो आप बोलोगे सर नीचे वाला बड़ा है, ओके, नीचे वाला। अब ये कैसे आपने बता लिया? ये देखो, तो ऐसे पावर वाले क्वेश्चन में दो ही सिनेरियो बन रहा है, या तो मैं पावर को इक्वल कर लेता हूं, पावर को यहां 7 है तो 7 कर लेता हूं, ठीक है, और 7 7 हो गया, तो बेस जिसका बड़ा हो गया वही बड़ा नंबर हो गया। और उसके बाद से या तो मैं आपको, या तो मैं बेस को सेम कर लेता हूं, बेस को किसी उपाय से सेम कर लूंगा तो पावर में जिसका पावर बड़ा होगा वो बड़ा नंबर होगा। तो यही दो सिनेरियो हम बनाते हैं और इसी दो सिनेरियो के अकॉर्डिंग हमारा आंसर आ जाता है, कौन बड़ा कौन छोटा, इस तरीके से, ठीक है। अब मेरे भाई इसकी बात करते हैं, तो इसमें देखो बेस, अब देखो बेस सेम नहीं बना सकते, इसमें तीन है, दो है, चार है, नहीं बना पाएंगे। हम पावर को सेम कर सकते हैं। पावर को सेम करने के लिए अगर मैं ध्यान से देखूं मेरे भाई कि सब में देखो सब सौ सौ के मल्टीपल है, तो एक काम ऐसा करता हूं कि दो का पावर पांच करता हूं और का पावर हंड्रेड कर लेता हूं। बात समझ पा रहे हो आप? ओके। और इसको भी मैं ऐसे लिख सकता हूं, तीन का पावर चार का पावर सौ लिख सकता हूं, ठीक है। पावर आपस में मल्टीप्लाई हो जाता है, ये बेसिक मैथ का रूल है और आपकी बचपन में मैडम ने बताया होगा आपको, ओके, अगर पढ़ाया होगा तो। फिर ये है चार का पावर तीन है का पावर सौ हो गया, ओके। अब मेरे भाई सबका पावर अगर ऊपर देखेंगे हंड्रेड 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 हो गया, ठीक है। अब उसको अगर आप सॉल्व करेंगे दो का पावर पांच होता है, दो चार आठ सोलह और बत्तीस होता है, तो थर्टी टू का पावर ये हो गया हमारा, थर्टी टू का पावर हंड्रेड हो गया, ठीक है। और ये निकल के आया थ्री का पावर फोर होता है, थ्री का power three into three nine into three twenty seven into three eighty one आ गया, तो ये एटी वन का पावर हो गया हंड्रेड आ गया, ठीक है। और ये निकल के आया मेरे भाई फोर का पावर थ्री, ये सिक्सटी फोर होता है, फोर का पावर थ्री फोर का क्यूब होता है, का पावर हंड्रेड। अब इसमें आप इजीली कमेंट कर सकते हैं कि कौन बड़ा है कौन छोटा है, ओके। तो क्या हो गया, ये हंड्रेड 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 पावर है, तो आप बोलोगे सर सबसे बड़ा इसमें अगर मैं इनका ए बी सी नाम दे दूं, ए बी सी, तो सबसे बड़ा हो जाएगा ए बी, उससे जस्ट छोटा, उससे जस्ट छोटा सी और सबसे छोटा ए हो जाएगा। आप इजीली कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो हमें एक बात समझ में आ गई कि पावर को सेम करना पड़ता है, ओके। अच्छा एक और बात ध्यान से देखिए, जब सबको सेम करना है, ध्यान से सोचो, ये एक्चुअली जो सेम करने वाला है तो ये एचसीएफ होता है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर होता है। तो इसको एक और तरीके से कर सकते हैं कि अगर ऐसे पावर में क्वेश्चन आए ना, तो आप सिंपल जो कैंसिल हो रहे हैं ना, आप मतलब इनका रेशियो निकाल लो, पावर का रेशियो निकाल लो। कहने का मतलब अगर सौ है, सौ है, सौ है, सौ है, जब सेम लाना ही है तो पहले इनका रेशियो निकाल के क्यों इतना दिमाग लगाए, इनका रेशियो निकाल के ये हमेशा अगर जैसे रेशियो निकालेंगे सौ जो कॉमन है वो कैंसिल हो जाएगा, फिर बाकी बच जाएगा जो ये सौ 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 कैंसिल हो गया, तीन दो का पावर पांच, तीन का पावर चार और चार का पावर तीन बच जाएगा, ऐसा कुछ नंबर बच जाएगा, ठीक है। अब देखो यहाँ रेशियो निकालोगे ना तो ये आपस में कैंसिल हो जाएंगे, कैंसिल हो जाएंगे तो बचेगा यहाँ दो का पावर पांच बच गया, ये हो गया तीन का पावर चार हो गया और ये चार का पावर तीन हो गया। अब इजीली आप बता सकते हो दो का पावर पांच, ये बत्तीस, इक्यासी और चौंसठ हो गया, खत्म कहानी, ठीक है। अगर मैं ऐसा ही एक सिमिलर क्वेश्चन लिख दूं, मैं लिखता हूं कि दो का पावर पैंतीस लिख देता हूं, ठीक है, और मैं लिखता हूं तीन का पावर आ, ट्वेंटी एट लिख देता हूँ और मैं लिखता हूँ पाँच का पावर ट्वेंटी वन लिख देता हूँ, ठीक है। अब इसमें कैसे करना है आपको इस क्वेश्चन को, तो सिंपल है, आप सबसे पहले क्या करो, सेम करने की कहानी आप छोड़ो, अब इन पावर को पहले रेशियो निकाल लीजिए, रेशियो से सॉल्व कर लीजिए, ठीक है। जैसे ही रेशियो से सॉल्व करेंगे, मतलब ये देखो ये भी सात का मल्टीपल, सात का मल्टीपल, सात का मल्टीपल, तो सेम करेंगे तो वही सात आ जाएगा, तो सबका पावर सेवन आएगा। तो पहले ही इस पावर को हटा दीजिए, ठीक है। ये एक ये अनऑथराइज तरीका है, ओके। मैं थोड़ा सा आपकी मुश्किलें आसान करने के लिए ये चीज़ बता रहा हूँ, सही नहीं है, सही तरीका यही है कि पावर को एक बार ऐसे सेम करना होता है, ठीक है। लेकिन ये अनऑफिशियल तरीका है, फिलहाल के लिए ठीक है, ओके। तो ये सेवन हो गया, तो ये पाँच बच गया, और ये हमारा चार बच गया, और ये हमारा बच गया तीन बच गया, ठीक है मेरे भाई, ओके। दो का पावर पाँच, दो का पावर पाँच हो गया, तीन का पावर चार हो गया, और पाँच का पावर तीन हो गया। तो इसमें क्या निकल के आएगा, ये बत्तीस आ गया, ये दो का पावर तीन का पावर चार होता है, इक्यासी होता है, और फिर ये हमारा होता है एक सौ पच्चीस होता है। अब इसमें इजीली बता सकते हैं सबसे बड़ा कौन सा, तो अगर इनका ए बी सी नाम मैंने दिया तो सबसे बड़ा हो गया सी, उससे जस्ट छोटा, ऐसे सीक्वेंस में मैंने लिख दिया था, ठीक, सिंपल है। अब आते हैं क्वेश्चन पे। इससे पहले क्वेश्चन करने से पहले मैं आपको एक होमवर्क दे देता हूं, इसका आंसर बताइएगा, ठीक है, कमेंट बॉक्स में बताइएगा, फिर उस क्वेश्चन पे आते हैं, ठीक है। वो क्वेश्चन बड़ा प्यारा है। आ, मैं लिखता हूं, मैं पाँच का पावर फोर्टी टू, थ्री का पावर सिक्सटी थ्री और टू का पावर एटी फोर, ओके। इसका आंसर बताइएगा कौन बड़ा कौन छोटा। अगर ए बी सी, अगर मैं इसका नाम दे दूं ए बी सी, तो हमें बताना है आरोही क्रम में। आरोही क्रम मतलब घटते से बढ़ते क्रम में, क्या आरोही क्रम में, आरोही क्रम में, ठीक है, ये बताना है, ओके। हम आते हैं अपने क्वेश्चन पे दो हज़ार बाईस वाला। थोड़ा इसमें ट्विस्ट है, थोड़ा सा इसमें एफर्ट करना पड़ेगा, UPSC है तो करेगा ही, बाकी तरीका सेम वही है, ठीक है, सेम तरीका है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब देखो इसमें है क्वेश्चन दे रखा है दो का पावर चालीस, ध्यान से देखो, फिर उसके बाद से तीन का पावर इक्कीस दे रखा है, ठीक है, उसके बाद से चार का पावर अठारह दे रखा है, ठीक है। और हमसे पूछा असेंडिंग डिसेंडिंग नहीं पूछा, हमसे बस पूछा कि कौन बड़ा कौन छोटा, कौन सबसे छोटा संख्या है, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चंस में आप थोड़ा बुद्धिमानी देखिए, पावर में रेशियो आप नहीं निकाल पा रहे हैं, नहीं निकाल पा रहे हैं ना, नहीं निकाल पा रहे, पावर का रेशियो नहीं निकाल पा रहे, तो सबसे हमें छोटा ही बताना है। तो देखो ये बेस, ये दो, चार और आठ, ये दो के पावर वाले ही बेस हैं, तो पहले इनको हम इसमें जस्टिफाई कर लेते हैं कौन इन तीनों में छोटा होगा, ठीक है। इन तीनों में जो भी छोटा होगा उसका इसके साथ कंपटीशन करा देंगे।
ये होता है ना, विजेता अगर चुनना होता है तो आ, कैसे करते हैं कि दो लोगों का कंपैरिजन करते हैं, उसमें अगर छोटा हमें सेलेक्ट करना होगा तो दो लोगों का कंपैरिजन करेंगे, उसमें जो छोटा होगा उसको ले लेंगे। फिर ऐसे ही दो लोग किसी और दो ग्रुप, किसी ग्रुप में दो लोगों का कंपैरिजन करेंगे, जो छोटा होगा उसको ले लेंगे। इस तरीके से पावर कंपैरिजन करना पड़ेगा, ठीक है, वो करते हैं। ओके, फिर उसके बाद से फिर जो इसका विजेता इसका विजेता, इनको देखते हैं, कंपैरिजन करेंगे, जो इनमें छोटा होगा वो विजेता घोषित हो जाएगा, सीधी सी बात है। तो देखो क्यों मैंने किया, ये दो है, चार है, आठ है, ठीक है, ये दो के ही पावर में है, तो इसमें हम इजीली कमेंट कर सकते हैं कौन छोटा है तीनों को। अब तीनों को लेके चलेंगे ना, अब तीनों को जैसे ही लेके चलेंगे मेरे भाई, दो का पावर चालीस है, फिर उसके बाद से चार का पावर अट्ठारह है और आठ का पावर बारह है, ठीक है। अब इसमें सबको दो के पावर बना लेते हैं, मतलब इसमें बेस सेम आसानी से कर सकते हैं, या तो पावर सेम या तो बेस सेम। अब इसमें बेस सेम कर लेते हैं, मतलब दो का पावर दो कर सकते हैं, मैंने बताया था शुरुआत में, या तो बेस सेम कर लो या तो पावर सेम कर लो, एक ही बात है। अब दो का पावर चार को क्या लिख सकते हैं, दो का पावर दो का पावर अठारह, और आठ को क्या लिख सकते हैं, दो का पावर तीन का पावर, ये दो का पावर तीन का पावर ये बारह है, ठीक है। अब ये पावर मल्टीप्लाई हो जाता है तो ये फाइनली बना दो का पावर चालीस, ये बन गया दो का पावर छत्तीस, और ये दो का पावर तीन बारह तीन छत्तीस होगा, ये भी छत्तीस ही बन गया, ठीक है। इसका मतलब एक बात समझ में आई कि इनमें इनमें ये और ये तो सेम है, ये सेम है और ये बड़ा है, लेकिन हमें छोटे का चुनाव करना। अगर बड़ा कहते तो ये हमारा इनमें बड़ा हो जाता, तो फिर इसका इसके साथ मैच कराते, ठीक है। तो फिलहाल क्या हुआ कि इन छोटा हमें सेलेक्ट करना है, छोटा मतलब इनमें छोटा कौन होगा, तो ये तो बड़ा हो गया इनसे, हो गया कि नहीं। अब बच गए ये दोनों के दोनों, इन दोनों में से कोई एक, ये दोनों के दोनों एक ही नंबर है, दोनों के दोनों एक ही नंबर है। अब हमें बताना है छोटा, और ऑप्शन में अलग अलग दे रखा है। अगर आप थोड़ी सी बुद्धिमानी दिमाग लगाएंगे ना तो आपका आंसर आ चुका है, ठीक है। अब ये दोनों छोटे हैं, दोनों एक ही नंबर है, दोनों एक ही नंबर है, तो ये दोनों का अगर ये छोटे हुए ना, अगर मान लो इनका इन दोनों का कंपटीशन कराएंगे इसके साथ, ध्यान से सुनो मेरी बात, ये दोनों एक ही नंबर है ना, ध्यान से सुनो क्या कह रहा हूं मैं, चार का पावर अठारह, ठीक है, UPSC ऐसे ही फंसा दिया था आपको कि अगर इसके बाद सॉल्व करते तो परेशान हो जाते। ये दोनों एक ही नंबर है और इसका कंपटीशन कराया दो का पावर इक्कीस, ये तो हमेशा ही बड़ा हो गया है इन दोनों में, तो इसकी तो बात ही नहीं करेंगे, हमें छोटा निकालना है, ठीक है। अब एक बात बताओ, या तो ये आंसर होगा, ये तो ये होगा, या तो ये होगा, ओके। और ये दोनों का दोनों सेम एक ही नंबर है, तो जब ये आंसर होगा तो ये भी होगा, समझ पा रहे हैं आप मेरी बात। जब ये होगा आंसर तो ये भी होगा, अगर ये होगा तो ये भी होगा, क्योंकि दोनों एक ही नंबर है, बराबर है। देखो इसका भी, इसका भी आया था दो का पावर छत्तीस, इसका भी दो का पावर छत्तीस आया था, मतलब दोनों एक ही नंबर है, और ऑप्शन में चार अलग अलग नंबर दे रखे हैं। ये तो हो ही नहीं सकता दो का पावर चालीस, ये तो हो ही नहीं सकता, ये बात समझ रहे हो। अगर ये इन तीनों में ये छोटा होगा तो ये भी छोटा होगा, ये भी मतलब क्योंकि ये दोनों बराबर है। अगर ये छोटा होगा तो ये भी छोटा होगा, मतलब ये सभी, ये भी बराबर है।
अब तो एक ही तरीका बचा, जब ये छोटा होगा तो इसके साथ ये भी होना चाहिए ऑप्शन में, तो मतलब ऐसा कुछ सिनेरियो बन नहीं रहा है, अलग अलग ऑप्शन दे रखा है, हमें एक ही नंबर कोई बताना है। तो आप यहां से कंक्लूजन निकाल सकते हैं कि हो ना हो ये तो होंगे ही नहीं, किसी हर हाल में नहीं होंगे क्योंकि ये कॉन्ट्राडिक्ट कर देंगे। तो बच गया हमारा ये, और यही हमारा आंसर हो गया, मक्खन जैसा आंसर, ठीक है। UPSC ऐसे ही फंसा दिया, फंसा देता है कभी कभी, समझ पा रहे हैं आप मेरी बात। बाकी करने का तरीका ये हो सकता है कि इनमें से किसी एक को उठाइए, ठीक है, किसी एक को उठाइए। अब इसको कैसे देखे, देखो इनमें से किसी एक को, ये चार का पावर मैंने उठा लिया, चार का पावर अठारह और ये तीन का पावर इक्कीस कर लिया, ठीक है। अब इसमें सॉल्व करते हैं। अब ये देखो पावर सबसे पहले रेशियो निकाल लेते हैं, रेशियो निकाल लेते हैं तो रेशियो निकालेंगे तीन से, मैंने इनमें छोटा या बड़ा ढूंढना है तो ऐसे ही करते हैं ना, मैंने बताया था रेशियो निकालते हैं। रेशियो निकालेंगे तो ये हमारा तीन से, ये हमारा छः और तीन ये सात बार, मतलब ये चार का पावर छः हो गया और उसके बाद से तीन का पावर सात हो गया। चार का पावर छः करेंगे, ओके, चार का पावर छः कर लेंगे तो ये फाइनली हमारा क्या आ जाएगा, चार का पावर छः अठारह बारह, ठीक है, और तीन का पावर सात। अब ये इसमें से कुछ भी नहीं हो पाएगा तो इनका अगर हम मल्टीप्लाई करके देखेंगे, चार का पावर छः करेंगे, तीन का पावर सात, तो हमारा छोटा यही वाला आ रहा होगा, ठीक है, यही वाला आ रहा होगा। डन है मामला, ओके। तीन का पावर सात वाला ही हमारा छोटा नंबर आ रहा होगा, ठीक है। आई बात समझ में, बोलो ना, ठीक है। अब ये चार का पावर छह कर लीजिएगा, चार गुणे चार गुणे चार गुणे चार छह बार, या इसको ऐसे थोड़ा सा बुद्धिमानी से देखेंगे तो चार का पावर दो कर लोगे, ठीक है, का पावर ये तीन हो गया, ऐसे चार दूना सोलह हो गया, तो सोलह का क्यूब, सोलह का क्यूब जो भी होगा आल निकाल लेना। अब इसको ऐसे करेंगे तीन गुणे तीन, तीन गुणे तीन नौ गुणे तीन सत्ताईस, सत्ताईस गुणे तीन होता है इक्यासी, इक्यासी गुणे तीन दो सौ तैंतालीस, दो सौ तैंतालीस गुणे तीन सात सौ उनतीस, सात सौ उनतीस गुणे तीन हो गया, सात सौ उनतीस गुणे तीन आप कर लेंगे तो ये हो गया दो इक्कीस सौ सतासी हो जाएगा, ठीक है। मतलब आप करोगे तो ये हमारा छोटा निकल के आएगा, ये इक्कीस सौ सतासी होगा और इक्कीस सौ सतासी से ये बड़ा हो जाएगा। तो फाइनली हमारा आंसर अगर करके देखोगे तो ये होगा, ठीक है। जाते जाते एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन बता दें, अगर आपको प्रीलिम्स से इंटरव्यू तक का सफ़र कर, तय करना है और अच्छे से तैयारी करनी है, एक सीक्वेंस में एक बेहतरीन टीम के साथ करना है, तो आपके लिए प्रीलिम्स टू इंटरव्यू बैच है, बेहतरीन बैच है। इस बैच में एनरोल होइए, ओके। और इस बैच में मिनिमम, मिनिमम फीस के लिए, या ऐसा कहो कि मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए आप वीटी लाइव कोड यूज करिए। ये कोड जैसे यूज करेंगे तो सबसे कम प्राइस में ये बैच अवेलेबल हो जाएगा, ओके। एक और बात बता दूं कि अगर इसमें सी सेट इंक्लूड होता है इस बैच में, आपको अलग से सी सेट लेने की जरूरत नहीं है, सी सेट की टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, इसी बैच में इंक्लूडेड है, ओके। और ये बैच आप जाएंगे एप्लीकेशन पे तो आपको दिख जाएगा, वहाँ इनरोल करिए। अगर आप ऑलरेडी इनरोल है तो आप अपने किसी भी दोस्त को या किसी भी भाई बहन को आप सजेस्ट कर सकते हैं, ओके।
ओके, फिर उसके बाद से अगर जिनको भी ओनली सी सेट की तैयारी करनी होगी, ओनली सी सेट, ओके, तो आपके लिए उसी एप्लीकेशन पे बैच मिल जाएगा। ओके, और ये 4999 का बैच है और ये कब मिलेगा, ये है ज़्यादा का, लेकिन ये वी टी लाइव आप कोड यूज करेंगे तो डिस्काउंट मिल जाएगा और ये हमारा 4999 में अवेलेबल हो जाएगा, ठीक है। और इसमें हम कैसे करते हैं, तो कॉन्सेप्ट करते हैं, ठीक है, पहले, और उसके बाद से प्रैक्टिस करते हैं कॉन्सेप्ट की, ठीक है, उसके बाद से previous year questions करते हैं, फिर उसके बाद से, उसके बाद से, उसके बाद से मेरे भाई previous year question के बाद looks like as a PYQ questions, तो मतलब चार स्टेप में किसी भी चैप्टर की तैयारी करते हैं। और इसमें मैथ्स, reasoning और आपका कॉम्प्रहेंशन बेहतरीन अंदाज में होता है। ओके, सी साइड के उसके बाद टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, हमारे साथ बने रहें और करते रहें तैयारी, ठीक है। अभी, अभी एक अभी क्लास शेड्यूल होगी कि उसमें मैं बताऊंगा, सवा तीन बजे क्लासिक शेड्यूल होगी, उसमें मैं आपको बताऊंगा कि कैसे PYQ कितना इंपॉर्टेंट है और PYQ के अलावा और क्या हम कर सकते हैं, ओके, कैसे हमें तैयारी करनी होगी, तो उस क्लास में भी जुड़िए आप लोग, ठीक है। अभी के लिए जय हिंद, जय भारत, मिलते हैं हम अगली क्लास में।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.